तो दिल्ली में आज होने वाली कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में इस बार राजस्थान के 4 नेता शिरकत करने वाले हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के अलावा गुजरात प्रभारी के तौर पर रघु शर्मा, पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव भंवर जितेंद्र सिंह और CWC के सदस्य रघुवीर मीणा शामिल होंगे। बैठक में वर्तमान राजनीतिक मुद्दों के अलावा आगामी विधानसभा चुनाव और पार्टी के नए अध्यक्ष के चुनाव को लेकर मंथन होगा। लेकिन इस दौरे के दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सोनिया गांधी से होने वाली मुलाकात पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। आज दिल्ली में आयोजित होने वाली बैठक में इस बार राजस्थान का दबदबा रहने वाला है। लंबे अरसे के बाद ऐसा पहली बार हो रहा है जब राजस्थान से जुड़े 4 नेता कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में शामिल होंगे। वहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के दिल्ली दौरे से सरकार और संगठन में होने वाले बदलावों का सीधा संबंध है। सोनिया गांधी से मुलाकात होने पर लंबे समय से अटके मंत्रिमंडल विस्तार, राजनीतिक नियुक्तियां और संगठन विस्तार पर मंजूरी मिल सकती है। सचिन पायलट खेमे के नेताओं को सत्ता संगठन में जगह देने के फॉर्मूले पर चर्चा होनी है। गहलोत इस दौरे में संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल, प्रभारी अजय माकन समेत पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं से मिलेंगे। वहीं बैठक में पार्टी के नए अध्यक्ष और पार्टी के अंदरूनी मामलों का मसला उठेगा और इस बात की पूरी संभावना है कि इस बैठक में चर्चा के बाद पार्टी को जल्द पूर्णकालिक अध्यक्ष मिल पाएगा।